भयानक jungle Ki Kahani. एक समय की बात है, एक सुंदर और शांत गांव था, जहां के लोग अपने चारों तरफ बसी हुई प्रकृति में सुखी जीवन बिता रहे थे। गांव के एक छोटे से बच्चे का नाम था शानू। एक दिन अपने दोस्तों के साथ जंगल की तरफ निकला। जंगल में जाने का आइडिया उन सभी बच्चों को बहुत पसंद आया। जब वो जंगल घूम गए, उनको जंगल की सुंदरता और शांति ने खींच लिया। लेकिन धीरे धीरे वो लोग भयानक कुछ महसूस करने लगे। एक अंधेरी गुफा में पहुंचते ही उनको वहां एक विशाल हाथी मिला। हथीन का चेहरा गंभीर था, लेकिन उसकी आंखों में एक अनोखी चमक थी। हाथी ने शानू से कहा, शानू, मैं जंगल का राजा हूँ। ये जंगल मेरे बराबर है और मैं यहाँ का ध्यान रखता हूँ। परंतु मेरे दिल में एक बड़ी परेशानी है। जंगल के कुछ हिस्से में लोगों ने अंधेरी बात की है। कुछ लोग आए हैं और इस जंगल को नुकसान पहुंचा रहे हैं। हाथी ने मुस्कुराकर कहा, दोस्तों, ये जंगल हमारे सारे जीव जंतुओं का घर है। हम सबको इसकी रक्षा करनी चाहिए। तुम लोग मेरी सहायता करो और हम मिलके इस जंगल को सुरक्षित रखेंगे। शानू ने हाथी से उसके दुख भरे दिल की बात सुनी और तब उसने फैसला किया कि वह अपने दोस्तों के साथ मिलकर जंगल को बचाएंगे। उन्हें हाथी से पूछा, बड़े भाई, आप हमें बताएं, हम आपकी मदद कैसे कर सकते हैं? शानू और उसके दोस्तों ने हाथी के साथ मिलकर जंगल के लोगों को जगाया और उनको जागरूक किया। सबने मिलकर एक साथ काम किया और जंगल की सुरक्षा में योगदान दिया। उनका एक संघर्ष था, लेकिन उनका एक साथ काम करना और प्रेम जंगल को बचाने में उनकी जीत को निश्चित किया। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपने घर को बचाने के लिए मिलके काम करना चाहिए। जंगल की रक्षा में योगदान देना हम सबका कर्तव्य है, क्योंकि प्रकृति ही हमारा असली घर है।